जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आप सभी को kp study point YouTube channel पर। तो आज के इस वीडियो में बात करने वाले हैं UP Police Constable Bharti की कंप्लीट डिटेल्स के बारे में। पिछले वीडियो में आप में से काफ़ी सारे स्टूडेंट का कमेंट आया था कि यूपी पुलिस कांस्टेबल की जो 26,210 पोस्ट पर भर्ती होने वाला है, इस वैकेंसी के अंतर्गत एज लिमिट क्या रहेगा, Height क्या रहेगा, Syllabus इसका क्या है। तो आज की इस वीडियो में इस भर्ती की कंप्लीट जानकारी आपको बताने वाले हैं। तो अगर आप भी यूपी पुलिस कांस्टेबल की तैयारी कर रहे हैं या इसका फॉर्म अप्लाई करने वाले हैं तो वीडियो को कंप्लीट वॉच कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा दीजिए। तो दोस्तों यहाँ पे बात करें वैकेंसी की कंप्लीट डिटेल्स के बारे में तो आप सभी को बता दें इसमें जो टोटल आपका पोस्ट है 26,210 पोस्ट पर आपका ये वैकेंसी होने वाला है, जिसमें पोस्ट की बात करें तो कांस्टेबल एंड फायरमैन का पोस्ट आपका रहने वाला है। कांस्टेबल के लिए 26,210 पोस्ट और फायरमैन के लिए आपका 172 पोस्ट रहेगा। इसके बाद यहाँ पे बात करें इस भर्ती के अंतर्गत मेल एंड फीमेल दोनों फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। इसकी अप्लाई मोड ऑनलाइन रहने वाला है और जॉब लोकेशन इसका उत्तर प्रदेश रहेगा। इसके बाद यहाँ पे बात करें पे स्केल की, तो पे स्केल में आप सभी को बता दें कि ट्रेनिंग पीरियड में आपका पे स्केल 21,700 रहेगा और उसके बाद धीरे धीरे आपका पे स्केल इसमें बढ़ने वाला है। एज लिमिट की बात करें तो दोस्तों आप सभी को बता दें कि अगर आप मेल कैंडिडेट है तो 18 से 22 बरस के बीच आपका एज लिमिट होना चाहिए और अगर आप फीमेल है तो 18 से 25 बरस के बीच आपका एज लिमिट होना चाहिए। और एस सी एस टी को 5 बरस का रिलैक्सेशन और ओबीसी को 3 बरस का रिलैक्सेशन आपको देखने को मिलेगा, यानी कि एज में छूट आपको देखने को मिल जाएगा। तो यहाँ पे आप सभी देख सकते हैं। इसके बाद यहाँ पे Height की बात करें तो Height आपका एक सौ अड़सठ सेंटीमीटर ओबीसी, एससी और जनरल के लिए और एसटी कैंडिडेट के लिए 160 सेंटीमीटर। अगर आप फीमेल है तो ओबीसी, एससी या जनरल से बिलोंग करते हैं तो आपका एक सौ बावन सेंटीमीटर और अगर आप फीमेल कैंडिडेट है तो एक सौ सैंतालीस सेंटीमीटर आपका Height यहाँ पे रहने वाला है। इसके बाद यहाँ पे बात करें आपका चेस्ट की, तो अगर आप जनरल ओबीसी एससी है तो उनासी से चौरासी सेंटीमीटर यानी कि पाँच सेंटीमीटर आपको एक्सपेंशन करना होगा और एसटी के लिए सतहत्तर और पाँच सेंटीमीटर एक्सपेंशन करके बेरासी सेंटीमीटर आपको करना होगा। रनिंग टेस्ट की बात करें तो मेल के लिए 4.8 किलोमीटर 25 मिनट में और फीमेल के लिए 1.4 किलोमीटर 24 मिनट में आपका रनिंग कंडक्ट कराया जाएगा फिजिकल टेस्ट के अंतर्गत। यहाँ पे क्वालिफिकेशन की बात करें तो क्वालिफिकेशन आपका ट्वेल्थ पास रहने वाला है। अगर आप ट्वेल्थ पास है किसी भी बोर्ड से तो आप इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं, केवल ट्वेल्थ पास इसमें मांगा गया है। सिलेक्शन प्रोसेस में आपका सीबीटी, यहाँ पे सॉरी रिटेन एग्जाम होगा, सीबीटी नहीं होगा इसमें, इसमें रिटेन एग्जाम होगा, ओएमआर बेस्ड जो एग्जाम होता है वो आपका होने वाला है। उसके बाद फिजिकल टेस्ट, मेडिकल टेस्ट और document verification, then final merit list आपका बनेगा। दोस्तों यहाँ पे बात करते हैं कि इसकी अप्लाई कब से शुरू होगा। तो दोस्तों इसको लेकर टेंडर का जो नोटिस है वो आ चुका है। आप सभी को मैंने पिछले वीडियो में बताए थे, जिसमें बताया गया है कि 26,210 पोस्ट कांस्टेबल और एक सौ बहत्तर पोस्ट फायरमैन के लिए आने वाला है और उसका टेंडर जो है 27 जनवरी 2022 के पहले जो है एक्सेप्ट किया जाएगा, यानी कि 27 जनवरी के बाद इसका भर्ती आपको देखने को मिलने वाला है। तो ये वैकेंसी पूरी संभावना है कि फरवरी मंथ के फर्स्ट वीक तक या सेकेंड वीक तक आपका वैकेंसी आ जाएगा। हालांकि जनवरी के लास्ट वीक में भी आ सकता है, लेकिन फरवरी मंथ में आपकी आने की पूरी संभावना है और फरवरी मंथ से इसका फॉर्म अप्लाई शुरू हो जाएगा। तो मार्च 2022 तक इसका लास्ट डेट रहने वाला है। इसका टेंडर का नोटिस अगर आप सभी डाउनलोड करना चाहते हैं, जो कि यूपी पुलिस के तरफ से जारी किया गया है, तो उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दिए हैं, आप सभी यहां से जाकर डाउनलोड कर सकते हैं। दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप सभी को बता दें कि अगर आप सभी यूपी पुलिस कांस्टेबल की तैयारी कर रहे हैं या करना चाहते हैं तो आप सभी के लिए सबसे बेस्ट बुक रहने वाला है चक्षु पब्लिकेशन का, क्योंकि यह एक कंप्लीट गाइड है। आप सभी को बता दें इस बुक के अंतर्गत आपको ये सभी चैप्टर देखने को मिल जाएंगे जो यूपी पुलिस कांस्टेबल के एग्जाम में पूछे जाते हैं, जैसे कि सामान्य ज्ञान, सामान्य हिंदी और न्यूमेरिकल एंड मेंटल एबिलिटी। इसके अलावा जितने भी प्रश्न है जो जिस जिस चैप्टर से यूपी पुलिस कांस्टेबल में पूछे जाते हैं, वे सभी चैप्टर और इससे रिलेटेड काफ़ी सारे प्रश्न इस बुक के अंतर्गत आपको देखने को मिलेंगे। इसके अलावा चक्षु पब्लिकेशन का प्रैक्टिस सेट भी आता है, तो आप सभी इन दोनों बुक को परचेज कर सकते हैं, एक कंप्लीट गाइड और एक प्रैक्टिस सेट। और इन दोनों बुक को परचेज करके आप सभी यूपी पुलिस कांस्टेबल की तैयारी कर सकते हैं। साथ ही साथ इसके अंतर्गत आपको प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन भी देखने को मिल जाएगा, तो इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दिए हैं, आप सभी जाकर ऑनलाइन ऑर्डर कर सकते हैं या आप अपने नज़दीक के मार्केट से भी इस बुक को परचेज कर सकते हैं। दोस्तों इस भर्ती की Syllabus की बात करें तो आप सभी को बता दें इसमें जो आपका Syllabus है इसमें डेढ़ सौ जो है आपका टोटल प्रश्न रहेगा, यानी कि 150 जो है टोटल प्रश्न रहेगा और 300 नंबर का ये एग्जाम होगा, यानी कि प्रत्येक प्रश्न आपका दो नंबर का रहेगा और दो घंटा 120 मिनट यानी कि आपको टाइम इसमें दिया जाएगा। और यहाँ पे बात करें आपका जनरल साइंस से अड़तीस क्वेश्चंस रहेगा, जनरल हिंदी से सैंतीस और numerical and mental ability test से आपका अड़तीस प्रश्न रहेगा। इसके अलावा इंटेलिजेंस एंड रीजनिंग से जो है आपका जो है सैंतीस प्रश्न रहने वाला है, यानी कि रीजनिंग का भी प्रश्न आपको इसमें देखने को मिलेगा। तो दोस्तों यहाँ पे आप सभी देखेंगे कि जो जनरल साइंस है ये छिहत्तर मार्क्स का रहेगा, यानी कि सेवेंटी सिक्स। इसके बाद numerical and mental ability test आपका यहाँ पे आप सभी देखेंगे छिहत्तर मार्क्स का रहेगा, सेवेंटी सिक्स। जनरल हिंदी आपका चौहत्तर मार्क्स का यानी कि सेवेंटी फोर और जो आपका रीजनिंग का प्रश्न है ये आपका सेवेंटी फोर यानी कि चौहत्तर मार्क्स का रहेगा। तो यहाँ पे आप सभी देखेंगे कि ये जो है आपका Syllabus है, अगर आप सभी इसके अकॉर्डिंग तैयारी करते हैं तो आपका सिलेक्शन जरूर होगा, क्योंकि यही इसका जो है Syllabus आपका रहने वाला है।
और 150 क्वेश्चंस 300 नंबर का, प्रत्येक प्रश्न 2 नंबर का और टाइम 120 मिनट। और इसमें निगेटिव मार्किंग भी आपका रहता है, तो निगेटिव मार्किंग की बात करें तो 0.25 आपका निगेटिव मार्किंग इसमें देखने को मिलेगा। यानी कि चार प्रश्न अगर आप सभी चार क्वेश्चंस जो है गलत करते हैं तो एक सही भी आपका चला जाएगा, यानी कि एक सही भी काट लिया जाएगा। तो 0.25 जो है इसमें निगेटिव मार्किंग आपका रहने वाला है। तो I hope आप सभी समझ गए होंगे। कोई भी सवाल है कमेंट सेक्शन में बताइए। और इसका फॉर्म जो है बहुत जल्द अप्लाई शुरू होने वाला है। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।